अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं चिकन बिरयानी, एकदम बाहर जैसे रेस्टोरेंट स्टाइल ही घर पर बनेगी। और हाँ, घर के हाजिर मसालों से आपको पैकेट मसाले की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिरयानी बनाते हैं आज की। चलिए चलिए हम घर पर क्विकली बिरयानी मसाला बना लेते हैं। ये है एक छोटा चाय का चम्मच काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, एक जावित्री, छोटा टुकड़ा जायफल का, वन फोर्थ पोर्शन ही है, एक बादियान, दस हरी इलायची, एक छोटा चाय का चम्मच सौंफ, दस बारह लौंग और एक छोटा चाय का चम्मच साबुत जीरा। अब इन सबको मिक्सर जार के अंदर डालकर बहुत अच्छा बारीक पीस लीजिए, पाउडर होए तक पीस लीजिए बिना पानी डाले, और इसे साइड पर रख दीजिए। अच्छा, आप चाहें तो तेज पत्ता भी डाल सकते हैं एक छोटा सा, और एक छोटी डांडी दालचीनी की भी आप डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। अब यहाँ ये एक किलो तक की चिकन है, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के नितारने के लिए मैंने दस पंद्रह मिनट के लिए साइड पर रख दिया था। अब एक बड़े से बर्तन में डाल दीजिए इस चिकन को। इसमें डाल दीजिए चार छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और दो छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। वैसे ये नॉन स्पाइसी है, सिर्फ कलर के लिए मैं डालती हूँ हमेशा। और एक छोटा चाय का चम्मच स्पाइसी वाला लाल मिर्च का पाउडर। अगर आपके पास, अ, सिर्फ स्पाइसी वाला हो तो सिर्फ एक ही छोटा चाय का चम्मच डालिएगा। हाँ, एक छोटा चाय का चम्मच नमक, एक छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर, चार टेबलस्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दीजिए और थोड़ा सा रेड फूड कलर डाल रही हूँ, ऑप्शनल है, आप पुदीना डाल सकते हैं। मैंने, अ, सूखा हुआ पुदीना डाला है। ये बारीक कटी हुई कोथमीर फ्रेश वाली डाल दी मैंने। और ये है तकरीबन एक कप दही, समझिए ना ढाई सौ ग्राम दही होगी। सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद ये जो पाउडर साइड पर रखा है ये डालने के बाद भी बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। सारी चीज़ों को मिक्स करके फिर अभी ढक कर फ्रिज में आपके पास जितना समय हो, दो घंटा, चार घंटा, छः घंटा मैरिनेट करने के लिए रख दीजिए। आप चाहें तो रात को आप मैरिनेट करके फिर नेक्स्ट डे बना सकते हैं। मैं तीन चार घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देती हूँ ढक कर। भाई मैं मुंबई की हूँ तो हम आलू <laughs> ज़रूर डालते हैं, आपने नहीं डालना है तो कोई बात नहीं, आप मत डालिएगा, ये सारा स्टेप स्किप कर दीजिए। आलूओं को काट लीजिए और फिर, अ, धोकर उनमें नमक डाल दीजिए और तेल के अंदर आलूओं को डाल दीजिए और इन्हें बार-बार चलाते हुए मीडियम आंच पर इन्हें आप, अ, लाइट गोल्डन ब्राउन हुए तक फ्राई कर लीजिए। यूजुअली मैं तो क्या करती हूँ, अ, इसे स्लो पर रख के इसे ढक कर कुछ देर अच्छे से पकने रख देती हूँ। मुझे बहुत अच्छे सॉफ्ट हो जाते हैं ना अंदर से, वैसे बड़ा बहुत पसंद है बिरयानी के अंदर, तो इसके लिए मैं वैसा करती हूँ। लेकिन आप सिर्फ लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो वहाँ इन्हें निकाल लीजिए और साइड पर रख दीजिए। अब यही तेल के अंदर आप चाहें तो निकाल सकते हैं, आपको ऐसा ज़्यादा लग रहा है तो। यहाँ मैं डाल रही हूँ प्याज, ये स्लाइस करी हुई प्याज है, तकरीबन 400 ग्राम है, समझिए ना पाँच मीडियम साइज की प्याज होगी। अब इसे बार-बार चलाते रहिए और ये प्याज को फ्राई कर लीजिए फास्ट आंच पर। आपने तब तक फ्राई करना है जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती, तब तक बार-बार चलाते रहिएगा। ये देखिए लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाएगी और इसे इस तरीके से नितार नितार कर एक टिश्यू पेपर के ऊपर डाल दीजिए, थोड़ी निकाल लीजिए इसमें से और बाकी की रहने दीजिए उसके अंदर, हमारे तेल के अंदर। हम आगे का प्रोसीजरिंग शुरू करते हैं। ये जो निकाली है हम ऊपर से डालने के लिए रखे हैं। अब चलिए यहाँ मैंने तीन टमाटरों को पहिए की शेप में काट के रखा है, इसे डाल दीजिए प्याज के अंदर और इसे बार-बार चलाते हुए फ्राई कर लीजिए टमाटरों को। मैंने फास्ट आंच कर दिया, ये देखिए प्याज क्या बढ़िया सी क्रिस्पी हुई है। अब इसे तकरीबन तीन चार मिनट तक टमाटरों को फास्ट आंच पर पकने दीजिए, तो ये थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे ना। चलिए तीन चार मिनट हो जाए तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारी जो चिकन साइड पे रखी है सारे मैरिनेशन के साथ डाल दीजिए, कुछ भी लगा हुआ <laughs> रहना नहीं चाहिए, चीज़ें बहुत महंगी आती है बाबा। तो ये सारी चीज़ों को डाल दीजिए और बार-बार चलाते हुए चिकन को चार पाँच मिनट तक पका लीजिए। मैं टोटल पाँच मिनट तक फास्ट आंच पर चिकन को पका रही हूँ। तो जब तकरीबन ढाई मिनट हो जाए ना, तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ बारह से तेरह आलू बुखारे। अच्छा, ये आलू बुखारे बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे और बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं। इनफैक्ट अगर आपने भटियारियों का शादियों में खा खाया हो बिरयानी, तो उसमें आपने डेफिनेटली ये देखा होगा, खाया होगा, आपके मुंह में भी आया होगा। तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है, हमेशा मैं डालती हूँ। तो इसे डालकर मिक्स कर लीजिए। अब ढाई मिनट और बाकी है, तो ढाई मिनट इसे पकने दीजिए बार-बार चलाते हुए। उसके बाद यहाँ पर मैं डाल देती हूँ आधा कप पानी। अब पानी मैं आधा कप डाल रही हूँ, आप वन फोर्थ कप जितना डाल सकते हैं अगर आपको कम ग्रेवी चाहिए तो। और इसमें एक उबाल आ जाने दीजिए, एक उबाल आ जाता है तो स्लो आंच करके इसे ढक कर बारह तेरह मिनट तक पकने दीजिए। हमें चिकन तकरीबन 85 टू 90 परसेंट तक ही पकानी है, पूरी तरीके से नहीं पकानी। मेरे बड़े-बड़े पीस थे, इसके लिए मैं तकरीबन बारह तेरह मिनट तक पकने रहने देती हूँ। चलिए बारह तेरह मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं मैंने चूल्हा कर दिया है बंद और इसे एक बार चला लीजिए। अच्छा, अगर आपको लग रहा है, अभी मैं इसे ऐसे ही रहने देती हूँ क्योंकि अब मैं चावलों का करूँगी तो ये ठंडी होने के बाद भी गाढ़ी हो जाएगी, लेकिन अगर आपको लगता है कि बहुत ज़्यादा पानी है तो आप सुखा लीजिए आपके हिसाब से। चलिए अब मैं क्या कर रही हूँ, चावलों पे आती हूँ। मैंने आधे घंटे पहले चावलों को भिगा के रख दिया था दो तीन पानी से धोने के बाद। उसके बाद यहाँ पानी बॉईल करने रखा, उसमें गर्म पानी के अंदर मैंने डाला गरम मसाले। नमक ज़्यादा ही डालना है क्योंकि चावलों के भाग से ज़्यादा ही नमक जाता है, आपको पता है बिरयानी में थोड़ा खारा होना चाहिए इसका पानी। और उसके साथ साथ थोड़ा सा मैंने नींबू का रस डाला था और दो तीन टेबलस्पून जितना तेल डालकर इसे बॉईल कर लीजिए। तकरीबन 90 टू 95% तक ये देखिए हो जाए हमारी बासमती राइस तो इन्हें नितार कर साइड पर रख दीजिए। तो ये आप देख सकते हैं बढ़िया से हमारे चावल रेडी हो गए हैं। और ये देखिए हमारी ग्रेवी, ये आप देख सकते हैं। मुझे थोड़ी सी है ना जो बिरयानी ना मसाले वाली थोड़ी अच्छी लगती है, तो मैं हमेशा थोड़ी सी ग्रेवी रहने देती हूँ, लेकिन आपको चाहिए तो आप अच्छे से सुखा सकते हो। हाँ, चलिए अब एक बिरयानी की पतीली लीजिए, उस पर पहले नीचे 2-3 बड़े चम्मच इसके डाल दीजिए बॉईल करे हुए बासमती राइस। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये जो चिकन के पीसेस है इसे नीचे लगाते जाएं, चारों ओर फैला फैला कर लगाएं, सो that आपको भी <laughs> समझ में आए कि चिकन के पीसेस कहाँ कहाँ हैं। नहीं तो क्या होता है ना, हम सब एक ही जगह डाल देते हैं तो सब एक ही जगह होते हैं, हमें पता ही नहीं चलता है कि चिकन कहाँ गई। <laughs> मेरे यहाँ तो ये बहुत बार होता है, तो मैं आपसे क्या करती हूँ, फैला फैला के डालती हूँ कि मुझे पता है चिकन के पीसेस कहाँ हैं। जब चिकन के पीसेस डाल दें तो उसके बाद सारी जो ग्रेवी है उसके ऊपर डाल दीजिए, आलूओं को भी फैला फैला कर डाल दीजिए और उसके बाद खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। आप चाहें तो पुदीना भी बारीक कटा हुआ डाल सकते हैं और थोड़े से आप चाहें तो इस पे बिरिस्ता भी डाल सकते हैं। हाँ, अब ये जो बाकी के बचे हुए, आप चाहें तो हरी मिर्चियाँ भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। मैं उतना ज़्यादा स्पाइसी खाती नहीं हूँ बच्चे की वजह से, नहीं आप डाल सकते हैं हरी मिर्चियाँ इसके अंदर। अब बाकी के बचे हुए चावल इसके ऊपर स्प्रेड आउट कर दीजिए ऐसे और इसके ऊपर अब हम डालेंगे 3/4 कप जितना दूध चारों ओर फैला दीजिए। आप चाहें तो पानी भी छिड़क सकते हैं, 3/4 कप। और मैं यहाँ फूड कलर थोड़े से पानी में डालकर रखी थी केसरी वाला, उसे थोड़ा चारों ओर फैला देती हूँ। और ये बिरिस्ता ऊपर खूब सारा डाल दीजिए, खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। 4-5 टेबल स्पून असली घी के हमेशा मैं डालती हूँ, तो आपने डालना है तो आप डाल सकते हैं, आप लोग कम डालना है तो कम डालिए या स्किप करना है तो स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे ढक दीजिए। साइड पर मैंने तवे को फास्ट आंच पर गरम कर लिया था अच्छा, और वो तवे को अब मैं यहाँ चूल्हा फास्ट आंच करके नीचे रख देती हूँ तवे को, और उसके ऊपर हमारी ये जो बिरयानी की जो पतीली है वो रख दीजिए। अब फास्ट आंच पर तवे के साथ आप चाहें तो 5 मिनट तक रख सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ एक ही मिनट हमेशा रखती हूँ और स्लो आंच करके तकरीबन 20-25 मिनट तक दम पर रहने देती हूँ। मैंने कुछ वज़न भी रख दिया है, स्लो आंच पर अभी इसे पकने दीजिए। चलिए 25 मिनट हो चुकी है, मैंने चूल्हा कर दिया बंद और इसे खोल लीजिए। अब ये देखिए अच्छी भाप भी फूटी है। मैं एक टेस्ट कर लेती हूँ। इस तरीके से आप चम्मच डालेंगे और सिर्फ तेल निकला, मतलब एकदम परफेक्टली बिरयानी हो चुकी है। अब क्या कीजिए मालूम है, इसे एज it is ढक कर 10 मिनट रहने दीजिए। जब 10 मिनट हो जाए, लेकिन है ना नीचे से तवा हटा लीजिएगा। मैं हमेशा नीचे से तवा हटा लेती हूँ और 10 मिनट एज it is रहने देती हूँ। उसके बाद अब ये 10 मिनट हो चुके हैं, ये बिरयानी पक चुकी है और इसे निकाल लीजिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर। और ये बन गई हमारी बढ़िया सी restaurant style chicken biryani दम वाली बहुत ही मज़ेदार बनती है, बिना पैकेट के मसाले के बनती है, बहुत ही लजीज होती है। इसे एक बड़े से बाउल में निकाल लीजिए या फिर प्लेट में निकाल लीजिए और किसी भी कचुम्बर के साथ सर्व कीजिए। अच्छा, अगर आपने तवा रख के पाँच मिनट पर ये जो पतीली को फास्ट आंच पर गरम किया है तो आप 20 मिनट ही रखिए, बट आपने देखा मैंने सिर्फ एक मिनट ही फास्ट आंच पर गरम किया था, तो इसके लिए मैंने 25 मिनट रखा है। आपने देखा मैंने हरी मिर्चियों का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है, बट आप चाहें तो जब चिकन आप मैरिनेट करते हैं तो एक छोटा चाय का चम्मच आप पिसी हुई हरी मिर्च डाल सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डालती हूँ क्योंकि मुझे उतनी स्पाइसी चीज़ें पसंद नहीं है। अच्छा, आप चाहें तो हरी मिर्चियाँ जब आप चिकन की तय लगा देते हैं बिरयानी असेंबल करने में, वहाँ पर भी हरी मिर्चियाँ डाल सकते हैं आप, बट मैंने कहीं पर भी उसका इस्तेमाल नहीं किया है। सर्व करने के टाइम पे बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और बिरिस्ता भी जो बचा हुआ है डालकर सर्व कीजिएगा। मैं यहाँ कचुम्बर के साथ सर्व कर रही हूँ। अच्छा, वैसे मैंने खूब सारी बिरयानी की रेसिपीज़ मेरे चैनल पर अपलोड की है, सीरीज़ शुरू की है मैंने बिरयानी की, तो सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है। इनफैक्ट प्लेलिस्ट का लिंक ही डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। और आप सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक, आपकी दुआओं में मुझे याद रखिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।